जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका। और आज हम डिस्कस करेंगे डिसऑनेस्ट शॉपकीपर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में। ये टॉपिक दोस्तों आजकल ट्रेंडिंग में चल रहा है। आप किसी भी एग्जाम को उठा के देख लीजिए, हर एक एग्जाम की हर एक शिफ्ट में आपको एक क्वेश्चन यहाँ से जरूर देखने को मिलेगा, चाहे वो सीजीएल हो, चाहे वो सीपीओ हो, चाहे वो एमटीएस हो, चाहे वो सीएचएसएल हो। ठीक है, तो चलिए दोस्तों डिस्कस करते हैं। देखिए, इस जो डिसऑनेस्ट शॉपकीपर से रिलेटेड क्वेश्चन है, यहाँ पे हमें तीन टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं मेनली दोस्तों। पहला क्या है कि जब जो शॉपकीपर है वो जब सामान खरीदेगा और बेचेगा, यानी खरीदते टाइम और बेचते टाइम दोनों टाइम वो क्या करेगा, वो धोखेबाजी करेगा दोनों टाइम। यानी जब वो खरीदेगा तो पैसे कम के दे के आएगा, सामान ज्यादा लेके आएगा, और जब वो बेचेगा तो ग्राहक को सामान कम देगा, पैसे ज्यादा के लेगा। दूसरा है दोस्तों, जब वो सामान को बेचते टाइम फॉल्स वेट का यूज करे, मतलब अगर वो 1000 ग्राम की जगह मान लेते हैं 800 ग्राम या 900 ग्राम का यूज करता है, तो उसको बोलते हैं कि फॉल्स वेट का ये यूज कर रहा है। तो सेकंड टाइप ये होता है, और ज्यादातर क्वेश्चन दोस्तों इसी प्रकार के होते हैं। तीसरा है जब वो मिलावट करे, यानी कि जैसे कि आपने कई क्वेश्चन देखे होंगे, दूध के अंदर पानी मिला दिया या पेट्रोल के अंदर स्पिरिट मिला के बेच रहा है, ठीक है, चावल के अंदर कुछ और लो क्वालिटी के चावल मिला के बेच रहा है, तो उस तरीके से भी वो चीट करके प्रॉफिट कमाता है। तो मेनली तीन टाइप के क्वेश्चन है, हम सभी क्वेश्चन को देखेंगे आज। ठीक है, अब सबसे पहले दोस्तों आपको मेन बात क्या ध्यान में रखनी है, जब आप डिसऑनेस्ट डीलर के क्वेश्चन करते हो तो दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है। सबसे पहला कि उसके जेब से कितनी इनकम या कितने पैसे उसकी जेब से जा रहे हैं, ठीक है, उसकी इन्वेस्टमेंट कितनी है पहले ये देखनी है। दूसरा रिवेन्यू, मतलब जितने पैसे वो दे रहा है उस पैसे के बदले उसको मिल कितना रहा है। बस ये दो चीजें अगर आपको ध्यान में आ गई तो ये क्वेश्चन dishonest Dealer का आप कहीं पे भी नहीं छोड़ोगे। ठीक है, पहले रखनी है कि उसने इन्वेस्ट कितना किया, दूसरा उसका रिवेन्यू कितना हुआ, या फिर आप बोल सकते हो कि उसकी जेब से गया कितना और आया कितना। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अब एक एक करके हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, उससे आपकी समझ और ज्यादा बनेगी दोस्तों। चलिए पहले क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे क्या देखा दोस्तों, while buying he takes ten percent more, while selling he gives ten percent less, find his profit percent. कि जब वो खरीदता है तब भी वो 10% ज्यादा लेता है और जब वो बेचता है तब भी वो 10% कम देता है। ठीक है, जब खरीदता है तो 10% ज्यादा लेके आता है, जब बेचता है तो 10% कम देता है। तो बताना है कि प्रॉफिट कितना हुआ। चलिए दोस्तों देखते हैं। बस आपको ये मान के चलना है ऐसे टाइप के क्वेश्चनों में कि 1 ग्राम जो वो सामान लेके आया उसकी वैल्यू 1 रुपया है, 1 ग्राम की वैल्यू 1 रुपये, 1000 ग्राम की वैल्यू 1000 रुपये। तो जब वो खरीदता है दोस्तों तो क्या करता है, मान लेते हैं वो 1000 ग्राम के पैसे देता है उसकी जेब से कितने पैसे गए, 1000 ग्राम के, लेकिन उसको मिला कितना, उसको मिला 1100 ग्राम, ठीक है। यहाँ पे उसकी मतलब <clears throat> इन्वेस्टमेंट कितनी हुई, यहाँ पे उसका रिवेन्यू यानी मिला कितना उसको, ठीक है। दूसरे केस में जब वो बेचता है तो मान लेते हैं 1000 ग्राम उसके पास सामान पड़ा है, वो 10% का फ्रॉड करता है दोस्तों। इसका मतलब क्या है, 10% कम देता है, यानी कि कस्टमर को वो 900 ग्राम ही देगा, यानी उसकी जेब से 900 ग्राम के पैसे लग गए एक टाइप से, लेकिन उसके पास पैसे आए कितने कस्टमर से, वो आए 1000 रुपये दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इनका हमें रेशियो लेना है और इनको यहीं पे हम काट देंगे, काटा पीटी यहीं पे मचा देंगे, फिर देखते हैं क्या आता है। अब यहाँ पे कितने जीरो है, तीन जीरो, तीन जीरो है, तीन जीरो कैंसिल, यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, बचा कितना 9, यहाँ पे 9 बचा, रेशियो 11। तो इस बात का मतलब क्या हुआ दोस्तों कि वो 9 रुपए की चीज 11 रुपए में बेच रहा है, ठीक है। तो उसको प्रॉफिट कितना होगा, 2 रुपए का, और कितने पे, 9 पे। तो इसकी परसेंटेज बनाओ कितनी आएगी, ये आ गया दो सौ बटे नौ परसेंट। तो ये आपका आंसर होगा दोस्तों। हमेशा ध्यान रखना, इस साइड हमें लिखना है कि उसकी जेब से पैसा कितना गया है, इस साइड लिखना है कि कस्टमर से उसके पास पैसा कितना आया है, ठीक है। और ये रेशियो है दोस्तों, ये मतलब इनको आप ये कंफ्यूज मत होना इस तरीके से कि हमने ऐसे क्यों नहीं काटा ऊपर नीचे, ये ऊपर नीचे ऐसे नहीं करते दोस्तों, मैंने रेशियो के अंदर इनको लिखा है, ये मल्टीप्लाई के अंदर है दोनों, ये भी मल्टीप्लाई के अंदर है दोनों, और बीच में रेशियो का निशान है, इसका मतलब इन दोनों से हमने इन दोनों को डिवाइड किया है, ठीक है। अब ये था दोस्तों हमारा कॉन्सेप्ट, लेकिन एसएससी दोस्तों इस क्वेश्चन को मतलब गलत मानती है इस आंसर को। एसएससी ने काफी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, हर एक एग्जाम में, अलग-अलग एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। एसएससी कैसे सोल्व करता है इस क्वेश्चन को, एसएससी लगाता है इसके अंदर जो होता है हमारा सक्सेसिव, सक्सेसिव इंक्रीज। अब वो सीधा डायरेक्ट आंसर निकालता है कि 10% का प्रॉफिट उसको खरीदते टाइम हुआ, 10% का प्रॉफिट उसको बेचते टाइम हुआ, प्लस दस इंटू दस बटे सौ, तो इसको सोल्व करेंगे आएगा 21%। तो दोस्तों हमने आपको कॉन्सेप्ट भी बताया और एसएससी इस सवाल का आंसर क्या मानती है हमने आपको वो भी बताया। अब हमें तो मार्क्स चाहिए, हमें तो नंबर चाहिए, तो अगर कहीं पे भी 21 ऑप्शन में दिख जाए, ऐसा सवाल आ जाए, मतलब जहाँ पे सक्सेसिव लग रहा हो और सक्सेसिव वाला आपको ऑप्शन दिख जाए, तो वहाँ पे आप वही लगा के आइए, क्योंकि आपको नंबर चाहिए है, ठीक है। अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये भी इसी टाइप का क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए यहाँ पे 12% वो खरीदते टाइम और 12% ही वो बेचते टाइम फ्रॉड करता है। तो देखिए क्या आएगा, एसएससी इसको कैसे निकालती है, 12 plus 12 plus 12 into twelve divide by hundred, ये आएगा 24 प्लस एक सौ चौवालीस बटे सौ। कितना आया दोस्तों, 24 प्लस वन पॉइंट फोर फोर यानी कि पच्चीस पॉइंट फोर फोर परसेंट, जो हमारा सी ऑप्शन है।
अब दोस्तों हम इस क्वेश्चन को अपने कॉन्सेप्ट के अनुसार करेंगे कि रियल में क्या कॉन्सेप्ट होता है। देखिए 12% वो खरीदते टाइम और बेचते टाइम दोनों टाइम फ्रॉड करता है। 12% की फ्रैक्शन क्या होती है दोस्तों, ये होती है तीन बटे पच्चीस। अब खरीदते टाइम क्या करेगा वो, वो खरीदते टाइम क्या करेगा, पच्चीस रुपए दे के आएगा और अट्ठाईस रुपए का वो सामान लेके आएगा। ठीक है, इस बात का मतलब यही हुआ कि वो 12% का फ्रॉड कर रहा है। बेचते टाइम क्या करेगा दोस्तों, बेचते टाइम वो कम देगा सामान, यानी कि वो बाईस रुपए का सामान ही कस्टमर को देगा और उसके पास पैसे आएंगे पच्चीस रुपए के हिसाब से। ठीक है, अब ये रेशियो बन गया दोस्तों हमारा। बस इसको काट दो, पच्चीस से पच्चीस कैंसिल हो जाएगा, अट्ठाईस बटे बाईस इसको हम दो से काटेंगे, यहाँ पे आएगा ग्यारह, यहाँ पे आएगा चौदह, तो बचा क्या ग्यारह अनुपात चौदह, यानी कि ग्यारह का सामान उसने चौदह रुपए में बेचा है। कितने का प्रॉफिट हुआ, तीन का। कितने पे, ग्यारह पे। इसकी परसेंटेज बनाएंगे दोस्तों, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करवा देते हैं। अब हमें पता है दोस्तों वन बाई इलेवन कितना होता है, वन बाई इलेवन होता है हमारा नाइन पॉइंट जीरो नाइन परसेंटेज। अब थ्री बाई इलेवन कितना होगा दोस्तों, इसकी थ्री से मल्टीप्लाई करवा देंगे सीधा twenty seven point two seven percent. अब आपको ये याद होना चाहिए दोस्तों <clears throat> कि वन बाई ग्यारह क्या होता है, नाइन पॉइंट जीरो नाइन परसेंट हमारा होता है। तो सही आंसर दोस्तों इस क्वेश्चन का है सत्ताईस पॉइंट टू सेवन परसेंट। ठीक है, चलिए दोस्तों हमने इस टाइप के क्वेश्चन देख लिए। अब अगले टाइप के क्वेश्चन में हम जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, a dishonest person sells a product at 11% loss on cost price but uses 22% less weight. अब बोला क्या गया है, क्या गया है कि कोई डिसऑनेस्ट सेलर है, वो क्या कहता है कि मैं अपने सामान को 11% के लॉस पे बेच रहा हूँ, लेकिन वो 22% कम वेट का यूज कर रहा है। इस बात का मतलब क्या हुआ दोस्तों, पहली लाइन का मतलब हुआ कि वो सौ रुपये का जो सामान है वो कितने में दे रहा है, नवासी रुपए में। ये बात वो बोल रहा है। ठीक है, दूसरा क्या बोल रहा है कि वो बाईस परसेंट कम वेट का यूज कर रहा है। इसका मतलब कि उसके पास पैसे तो सौ ग्राम के हिसाब से आ रहे हैं, लेकिन वो सामान कितने का दे रहा है, सौ में से बाईस गया सेवेंटी एट, अठहत्तर ग्राम के हिसाब से। ठीक है, अब इसको काट देते हैं दोस्तों, सिंपल, बस यहाँ पे रेशियो कितना आया सेवेंटी एट रेशियो एटी नाइन। कितने का प्रॉफिट हुआ दोस्तों, इसको प्रॉफिट हुआ ग्यारह का, कितने पे, सेवेंटी एट पे। इसकी परसेंटेज हमें बनानी है, तो कैसे बनाओगे, बस इसको सोल्व कर लो। अब इसको सोल्व करने के लिए क्या करते हैं दोस्तों, सेवेंटी एट को तोड़ लेते हैं तेरह और छः के अंदर। बस अब डिवाइड कर दो ग्यारह सौ को किससे, पहले तेरह से कर लो फिर छः से। अब काटो इसको, तेरह अट्ठा एक सौ चार, छः जीरो, तेरह चौक बावन, आठ जीरो, तेरह छः अठहत्तर, इतना हुआ लगभग। अब इसको छः से काट देते हैं, छः पे काटेंगे फोर्टीन पॉइंट वन परसेंटेज हमारा प्रॉफिट आ जाएगा दोस्तों। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन भी दोस्तों इसी टाइप का है, काफी आसान है। यहाँ पे क्या बोला गया है कि एक डिसऑनेस्ट पर्सन है, वो अपने जो प्रोडक्ट है उसको 925 ग्राम वेट का वो यूज करता है 1000 ग्राम की बजाय। मतलब कस्टमर को लगता है कि मेरे को 1000 ग्राम चीज मिली है, लेकिन एक्चुअली में मिली कितनी है उसको, 925 ग्राम मिली है। ठीक है, तो सिंपली इसको कैसे सोल्व करेंगे, इसको प्रॉफिट कितना हुआ, यानी कि 925 रुपए का सामान कस्टमर को वो 1000 रुपए में बेच रहा है। बस 925 रुपए का वो सामान कस्टमर को 1000 रुपए में बेच रहा है, क्योंकि कस्टमर को तो यही लग रहा ना कि मेरे पास 1000 ग्राम आया, लेकिन जो डीलर था उसकी जेब से पैसे कितने लगे थे, 925 रुपए ही लगे थे बस। तो देखो प्रॉफिट कितना हुआ यहाँ पे, 75 का उसको प्रॉफिट हो गया, और कितने पे, 925 पे। इसका हमें परसेंटेज निकालना है, तो सिंपली इसको सोल्व कर लेते हैं, कितना आएगा, ये आएगा 25, 3 पे जाएगा 25 या 75, बचा कितना 17 5 25 सत्ता एक सौ पचहत्तर, तो तीन बटे सैंतीस इंटू सौ। अब आपको पता है कि वन बाई थर्टी सेवन कितना होता है दोस्तों, वन बाई थर्टी सेवन होता है हमारा 2.7%। ठीक है दोस्तों, और इसकी मल्टीप्लाई हम करवा देते हैं 3 से, तो ये हमारा आएगा, यहाँ लिख देता हूँ मैं 8.11%। ये आपको याद रखना है दोस्तों कि वन, वन बाई थर्टी सेवन जो हमारा होता है वो होता है 2.7 परसेंटेज के। ठीक है, तो यहीं से 3 के साथ मल्टीप्लाई करवा देते हैं, हमारा आ जाएगा 8.11 परसेंटेज, हमारा डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। A dishonest seller sells a product at 20% profit but uses 800 gram, वो 1 किलोग्राम की जगह 800 ग्राम यूज करता है। ठीक है, तो हमें बताना है उसका प्रॉफिट कितना हुआ। तो यहाँ पे क्या दे रखा है कि 20% वो, अ, प्रॉफिट कमाता है पहले से, यानी कि 100 रुपए की चीज वो 120 रुपए में बेचता है। ठीक है, अब 1000 ग्राम की जगह वो 800 ग्राम का यूज करता है, यानी कि उसकी जेब से 800 रुपए गए, लेकिन उसको, अ, कस्टमर ने कितने दिए, 1000 के हिसाब से। बस इसको हम काट देते हैं, यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो गई, ये दो जीरो से ये दो जीरो गई, तो यहाँ पे कितना बचा एट रेशियो ट्वेल्व, या फिर 4 पे काट देते हैं, सॉरी टू रेशियो थ्री, यानी कि 2 की चीज उसने 3 में बेच दी, तो प्रॉफिट कितना हुआ 1 का, कितने पे, 2 पे। परसेंटेज बनाओगे तो आएगा 50%। ठीक है दोस्तों, तो हमारा बी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन भी आसान है दोस्तों। यहाँ पे दे रखा है कि एक ट्रेडर जिसके पास वेइंग मशीन है, जिसके पास तराजू है, वो शो करती है 1300 ग्राम 1 किलोग्राम की जगह, 1 किलोग्राम की जगह वो 1300 शो करती है। दोस्तों अगर ये लैंग्वेज आपको समझ में आ गई तो इस, ये क्वेश्चन आपका 5 से लेकर 7 सेकंड के अंदर हो जाएगा। और, और आगे क्या करता है वो मार्कअप कर देता है अपने जो चीजों को 15%, यानी 15% और बढ़ा के बेचता है। तो बताइए उसका परसेंटेज कितना, प्रॉफिट कितने परसेंट हुआ।
अब पहली लाइन क्या बोलता है दोस्तों कि वो मशीन है जो हजार की जगह वो तेरह सौ शो कर रही है। इस बात का मतलब ये होगा कि कस्टमर को तो यही लगेगा कि मेरे पास तेरह सौ ग्राम सामान आ रहा है, लेकिन एक्चुअल में जो डीलर है उसकी जेब से पैसा कितना जा रहा है, वो हजार के हिसाब से पैसा जा रहा है दोस्तों। और कस्टमर से उसको पैसा कितना मिल रहा है, तेरह सौ के हिसाब से उसको पैसा मिल रहा है। दूसरा वो पंद्रह परसेंट और इंक्रीज कर रहा है, यानी कि वो सौ की चीजों को एक सौ पंद्रह में दे रहा है। ठीक है, तो अब देखिए आप कैसे सोल्व करोगे, रेशियो क्या आएगा इसका, यहाँ पे एक दो दो जीरो दो जीरो से दो जीरो। अब इसको भी काट दो, पाँच पे आएगा ये बीस, ये आएगा तेईस, तो बचा कितना यहाँ हमारे पास, यहाँ पे बचा दो सौ। रेशियो यहाँ पे इसकी मल्टीप्लाई करवाऊंगा तो क्या आएगा, thirteen into three thirty nine, और यहाँ पे आएगा ट्वेंटी नाइन, यानी कि दो सौ की चीज वो दो सौ निन्यानवे रुपए में बेच रहा है। प्रॉफिट कितना हुआ, नाइन्टी नाइन रुपीज का। कितने पे, दो सौ पे। परसेंटेज निकालो, सौ से इसको मल्टीप्लाई करवा दो तो ये कट गया, दो से इसको काटो कितना आएगा, forty nine point five percent. तो ये हमारा बी ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन बोलता है कि डिसऑनेस्ट पर्सन है वो अपनी चीजों को चालीस परसेंट ज्यादा मार्कअप करता है। इस बात का मतलब क्या हुआ, चालीस परसेंट का मतलब होता है दोस्तों दो बटे पांच, यानी कि पांच की अगर वो लेके आता है तो बेचता कितने की है, सात की। और फिर पच्चीस परसेंट डिस्काउंट भी देता है। डिस्काउंट का मतलब पच्चीस परसेंट का मतलब क्या हुआ दोस्तों, एक बटा चार, यानी कि चार रुपए की चीज वो तीन रुपए में दे रहा है। उसके बाद क्या बोल रहा है दोस्तों, आठ सौ ग्राम वेट का यूज करता है एक किलोग्राम की जगह, यानी कि कस्टमर से पैसा कितना लेता है, हजार ग्राम के हिसाब से, लेकिन उसकी जेब से पैसा कितना गया, आठ सौ के हिसाब से। बस दोस्तों इस रेशियो का काट दो, आपका आंसर आ जाएगा दो जीरो से दो जीरो। इस पांच से हमने दस को काटा दो आया, दो से फिर इसको काट देते हैं चार को दो आएगा। अब इस साइड कितना बचा दोस्तों, आठ दूनी सोलह, और यहाँ पे कितना बचा सात या इक्कीस। यानी इस बात का मतलब क्या है कि वो सोलह का सामान कितने बेच रहा है, इक्कीस में, तो उसको पांच रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। कितने पे, सोलह पे। तो इसकी हमें इस फ्रैक्शन की परसेंटेज बनानी है। अब हमें पता होना चाहिए दोस्तों जो वन बाय सिक्सटीन होता है उसका मतलब क्या होता है, सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंट। ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो हमें फाइव बाई सिक्सटीन लेके आना है, तो इसकी मल्टीप्लाई हम सीधा पाँच से करवा देंगे तो कितना आएगा हमारा, तीस तो सीधा हो गया, पाँच का तीस प्लस वन पॉइंट टू फाइव, यानी कि ये हमारा हो गया इकतीस पॉइंट टू फाइव परसेंट उसका प्रॉफिट हो गया। हमारा ऑप्शन आएगा डी। ठीक है दोस्तों, चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं।
यहाँ भी बोलता है दोस्तों एक डीलर है वो अपने सामान को 20% ज़्यादा मार्क करता है। इस बात का मतलब क्या है, 20% का मतलब एक बटे पाँच, यानी कि 5 की चीज़ वो 6 में बेचता है। दूसरा, फिर वो डिस्काउंट भी देता है 10% का। 10% का मतलब एक बटा दस, यानी कि अगर उसको 10 रुपये का सामान मिल रहा है तो वो 9 का कस्टमर को बेच रहा है। तीसरा कि वो चीट करता है सप्लायर और बायर दोनों के साथ वो चीट करता है 100-100 ग्राम की। इस बात का मतलब क्या है दोस्तों कि जब वो सामान खरीद के लेके आएगा तो वो 1000 रुपए के पैसे देगा, लेकिन उसको सामान कितने का मिलेगा, 1100 रुपए का। वो इस तरीके से धोखाधड़ी करेगा। और जब वो सामान बेच रहा है दोस्तों तब भी वो 100% का धोखा कर रहा है, यानी कि वो कस्टमर को 900 रुपए का ही सामान देगा और उसको पैसे कितने मिलेंगे दोस्तों, 1000 रुपए। ठीक है, बस ये चीजें अगर आपको समझ में आ गई तो क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। अब इसको काट दो, ये रेशियो हमारा सारा। अब देखो हमारा 1000 से 1000 कैंसिल, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, 9 से 9 कैंसिल। ठीक है, यहाँ पे कितना बचा, 2 से काटेंगे 3, 2 से काटेंगे 5। इस साइड बचा दोस्तों हमारा पाँच इंटू पाँच पच्चीस, और इस साइड बचा ग्यारह इंटू तीन तैंतीस, यानी कि 25 का सामान वो 33 में बेच रहा है। कितना प्रॉफिट हुआ, 8 रुपए का। कितने पे, 25 पे। आठ बटा पच्चीस हमारी फ्रैक्शन आ गई। इसको परसेंटेज में चेंज करेंगे तो कितना आएगा, पच्चीस चौका सौ, यानी कि आठ चौक बत्तीस परसेंट हमारा आंसर आ गया दोस्तों। देखिए किस तरीके से आप 15 से लेके 20 सेकंड 25 सेकंड के अंदर दोस्तों इन क्वेश्चनों को कर लोगे, बस आपको लैंग्वेज समझ में आनी चाहिए। तो 32% हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा दोस्तों।